नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम Class-11th का नया चैप्टर Hyperbola स्टार्ट कर रहे हैं, जिसमें दोस्तों देखिए पहला क्वेश्चन कह रहा है कि find the length of axis, second में कह रहा है कोऑर्डिनेट ऑफ वर्टिसेज, थर्ड में कह रहा है coordinate of foci and length of latus rectum of each of the following Hyperbola. Equation हम लोग दिया गया एक्स स्क्वायर अपॉन में nine minus Y square upon में सिक्सटीन इक्वल टू वन। तो देखिए इससे पहले हम लोग क्वेश्चन करने से पहले कुछ बेसिक बात यहाँ पे समझेंगे। देखिए यहाँ पे पाराबोला दो तरह का होता है, एक होता है पाराबोला, देखिए ये एक्स एक्सिस के अलोंग, इसको हम लोग बोलते हैं हॉरिजॉन्टल Hyperbola, सॉरी पाराबोला नहीं Hyperbola, हॉरिजॉन्टल Hyperbola. ओके, ये क्या है, एक्स एक्सिस के अलोंग है। तो देखिए जिस एक्सिस पे पाराबोला होता है, Hyperbola होता है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, ट्रांसवर्स एक्सिस बोलते हैं। देखिए Hyperbola जो है तो किस एक्सिस के अलोंग में है, देखिए एक्स एक्सिस के अलोंग में है, तो इसको हम लोग बोलते हैं ट्रांसवर्स। जिस एक्सिस पे पाराबोला होगा उसको हम लोग बोलते हैं ट्रांसवर्स एक्सिस बोलते हैं। तो यहाँ पे ट्रांसवर्स एक्सिस है एक्स ओ एक्स डैश। जिस एक्सिस पे Hyperbola नहीं है उसको हम लोग बोलते हैं कंजुगेट एक्सिस। तो ये हो गया कंजुगेट एक्सिस हो गया। ओके, तो यहाँ पे देखिए ये हो गया फोकस इसका, ये फोकस इसका हो गया, दो फोकस होता है, एक फोकस यहाँ पे और एक फोकस यहाँ पे Hyperbola के अंदर में ही होता है। तो यहाँ और ये इसका हो गया सेंटर हो गया। ओके, तो यहाँ से फोकस का डिस्टेंस क्या होता है, सी होता है, और यहाँ से फोकस का डिस्टेंस क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। ये लेफ्ट साइड में, इसीलिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, माइनस सी कॉमा जीरो हो जाएगा, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, सी कॉमा जीरो हो जाएगा। तो दोनों को हम लोग कंबाइंड करेंगे तो क्या हो जाएगा, plus minus C comma zero हो जाएगा। ये जीरो इसलिए क्योंकि एक्स एक्सिस क्या होता है, वाई कोऑर्डिनेट क्या होता है, जीरो होता है। ठीक इसी तरह से ये क्या होता है, वर्टेक्स होता है, ये वर्टेक्स होता है। ठीक है, तो यहाँ से यहाँ का जो डिस्टेंस होता है क्या होता है, ए होता है। यहाँ से यहाँ का डिस्टेंस क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। तो लेफ्ट साइड में इसीलिए माइनस ए कॉमा जीरो हो जाएगा, और यहाँ से यहाँ का डिस्टेंस क्या हो जाएगा, ए कॉमा, ये पॉइंट क्या हो जाएगा, वर्टेक्स का कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा, ए कॉमा जीरो हो जाएगा। तो यहाँ से वर्टेक्स का हम लोग कोऑर्डिनेट एक साथ कंबाइन करके लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, plus minus A comma zero हो जाएगा। ओके, और देखिए जो ट्रांसवर्स एक्सिस है उसका लेंथ क्या होता है, टू ए होता है। यहाँ देखिए एक्स ओ एक्स डैश, ये क्या हो गया, ट्रांसवर्स एक्सिस। दोस्तों फिर समझिए कि ट्रांसवर्स एक्सिस होता है वैसा एक्सिस जिसपे, जिसके अलोंग क्या होता है, Hyperbola होता है। ओके, तो Hyperbola क्या है, एक्स एक्सिस के अलोंग है, इसीलिए ट्रांसवर्स एक्सिस हो गया अभी ये एक्स ओ एक्स डैश। तो X O X dash transverse axis का लेंथ क्या हो जाएगा, टू ए हो जाएगा। ठीक इसी तरह से वाई ओ वाई डैश जो हो जाएगा सो कंजुगेट एक्सिस हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए इसका इक्वेशन हो जाए, जो ट्रांसवर्स एक्सिस के, देखिए यहाँ पे जो हॉरिजॉन्टल Hyperbola होगा उसका इक्वेशन हो जाएगा एक्स स्क्वायर अपॉन में A square minus Y square upon में B square equal to one. दोस्तों इसमें ये ए और बी बड़ा छोटा से कोई मतलब नहीं है, जो पहले आएगा जैसे एक्स स्क्वायर पहले आ रहा है तो ये Hyperbola होगा एक्स एक्सिस के अलोंग होगा। यदि यहाँ वाई स्क्वायर पहले आ जाएगा तो वाई एक्सिस, वाई एक्सिस के अलोंग हो जाएगा, इसमें कोई कन्फ्यूजन नहीं है, ठीक है। तो पहला इसमें समझिए कि जो यहाँ पे हॉरिजॉन्टल पाराबोला होगा, Hyperbola, हॉरिजॉन्टल Hyperbola जो होगा उसका इक्वेशन हो जाएगा एक्स स्क्वायर अपॉन में A square minus Y square upon में B square equal to one हो जाएगा। देखिए पहला पॉइंट कि लेंथ ऑफ ट्रांसवर्स एक्सिस यहाँ पे हो जाएगा टू ए यूनिट्स, क्योंकि डिस्टेंस होता है। लेंथ ऑफ कॉन्जुगेट एक्सिस हो जाएगा टू बी और ये यूनिट्स हमेशा होगा ये, ओके, चाहे एक्स एक्सिस के अलोंग हो या वाई एक्सिस के अलोंग हो, ठीक है। कोऑर्डिनेट ऑफ वर्टिसेस क्या हो जाएगा इसके लिए, देखिए प्लस माइनस क्या हो जाएगा ए कॉमा जीरो हो जाएगा, क्योंकि एक्स एक्सिस के अलोंग है तो वाई कोऑर्डिनेट जीरो हो जाएगा। कोऑर्डिनेट ऑफ फोकाई क्या हो जाएगा plus minus C comma zero हो जाएगा। इसेंट्रिसिटी ई इक्वल टू क्या होता है सी बाई ए, इलिप्स में यही फॉर्मूला था। और लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम क्या होता है two B square equal to A होता है। लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम क्या होता है, जो फोकस से परपेंडिकुलर लाइन जाता है उसको क्या होता है लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम बोलते हैं, ओके। यहाँ भी और ये यहाँ भी, ओके। साथ में यहाँ पे सी निकालने का फॉर्मूला याद रखिएगा, सी इक्वल टू होता है root under A square plus B square. तो ये दोस्तों सारी बातें थी किसके लिए, हॉरिजॉन्टल Hyperbola के लिए। अब देखिए वर्टिकल Hyperbola के लिए क्या होता है। देखिए यहाँ पे ये है वर्टिकल Hyperbola है, तो यहाँ पे देखिए अब बताइए कि ट्रांसवर्स एक्सिस कौन सा हो जाएगा। देखिए ट्रांसवर्स एक्सिस होता है कि जिस एक्सिस के अलोंग Hyperbola होता है, तो ये देखिए वाई एक्सिस के अलोंग है तो वाई ओ वाई डैश इसका क्या हो जाएगा, ट्रांसवर्स एक्सिस हो जाएगा, ठीक। कंजुगेट एक्सिस क्या हो जाएगा, जिस एक्सिस के अलोंग Hyperbola नहीं होता तो ये हो जाएगा इसका कंजुगेट एक्सिस हो जाएगा। और इसका इक्वेशन ये है वर्टिकल पाराबोला है, कौन सा पाराबोला है दोस्तों, Hyperbola है वर्टिकल, वर्टिकल Hyperbola, okay. इसका इक्वेशन हो जाएगा वाई स्क्वायर अपॉन में A square minus X square upon में B square equal to one. तो वाई स्क्वायर पहले, इसका मतलब है वाई एक्सिस के अलोंग Hyperbola है। सेम यहाँ पे length of transverse axis two A units हो जाएगा, लेंथ ऑफ कंजुगेट एक्सिस हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे थर्ड में करा है coordinate of vertices. Coordinate of vertices देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये पॉइंट और ये पॉइंट इसका कोऑर्डिनेट ऑफ वर्टिसेस हो जाएगा। तो सेम यहाँ से यहाँ का डिस्टेंस देखिए क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा ए हो जाएगा, और ये हो जाएगा यहाँ से यहाँ का क्या हो जाएगा ए हो जाएगा। ये हो जाएगा देखिए जीरो कॉमा प्लस माइनस क्या हो जाएगा ए हो जाएगा, नीचे हो जाएगा तो ये हो जाएगा माइनस, ऊपर में हो जाएगा क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा। कोऑर्डिनेट ऑफ फोकाई क्या हो जाएगा, फोकाई, फोकाई का डिस्टेंस क्या होता है सी होता है, सेंटर से फोकस का डिस्टेंस क्या होता है सी होता है। तो ये है वाई एक्सिस के अलोंग, इसीलिए एक्स कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा जीरो हो जाएगा, तो जीरो प्लस माइनस सी हो जाएगा जब कंबाइन करेंगे तो। और लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम क्या हो जाएगा two B square upon A हो जाएगा। इसमें सी निकालने का फॉर्मूला वही C equal to root under A square plus B square. तो दोस्तों देखिए ये दोनों था हम लोगों को Hyperbola के बारे में, ठीक है। अब विशेष दोस्तों इससे क्लियर होगा आप लोग जब क्वेश्चन सॉल्व कीजिएगा तब। देखिए इसमें पहला क्वेश्चन हम लोग दिया गया है, ये दिया गया है, देखिए एक्स स्क्वायर अपॉन में nine minus Y square अपॉन में सिक्सटीन इक्वल टू वन। इसको एक, इसको हम लोग देखिए ऐसे भी लिख सकते हैं कि एक्स स्क्वायर अपॉन में थ्री का स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर अपॉन में फोर का स्क्वायर इक्वल टू वन। अब दोस्तों देखिए इसको हम लोग क्या करेंगे, इक्वेशन वन लेट कर लेंगे। अब दोस्तों देखिए शुरू में यहाँ पे क्या है, एक्स स्क्वायर है, शुरू में यहाँ पे क्या है, एक्स स्क्वायर है। तो ये Hyperbola जो है किस एक्सिस के अलोंग होगा, एक्स एक्सिस के अलोंग। तो दोस्तों देखिए एक्स एक्सिस के अलोंग है, इसका मतलब है यह Hyperbola हम लोगों को ऐसा होगा। ये क्लियर है, क्योंकि यहाँ पे शुरू में क्या है, ये एक्स स्क्वायर है। तो लिखेंगे this equation, this equation is in the form of, in the form of x square upon में ए स्क्वायर माइनस ये वाई स्क्वायर अपॉन में b square equal to one. ये इक्वेशन टू। अब यहाँ पर लिखिए on comparing equation one and two, on comparing, on comparing equation one and two we get, देखिए क्या हो जाएगा, यहाँ से हम लोग कंपेयर करेंगे तो देखिए ए स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा थ्री का square, A square equal to हो जाएगा थ्री का स्क्वायर, स्क्वायर से स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ से बताइए दोस्तों ए का वैल्यू कितना मिल गया, थ्री मिल गया। एंड देखिए बी स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा फोर का स्क्वायर, तो स्क्वायर से स्क्वायर कैंसिल, तो यहाँ से दोस्तों बी का मिल जाएगा फोर। अब दोस्तों देखिए ए और बी हम लोग को मिल गया है, सी निकाल लेंगे ताकि सेंट्रिसिटी में काम आएगा। सी इक्वल टू क्या होता है, root under A square plus B square. C equal to हो जाएगा रूट अंडर ए, ए क्या है थ्री का स्क्वायर प्लस बी कितना है फोर का स्क्वायर। ओके, तो यहाँ से देखिए सी इक्वल टू हो जाएगा रूट अंडर ये nine plus sixteen, C equal to हो जाएगा रूट अंडर ट्वेंटी फाइव यानी कि फाइव हो गया। ओके, अब दोस्तों देखिए ए बी और सी का वैल्यू हम लोगों को फाइंड हो गया। अब देखिए यहाँ पे हम लोग छोटा सा डायग्राम बना लेंगे क्योंकि ये पारा Hyperbola जो था एक्स एक्सिस के अलोंग था। देखिए यहाँ पे Hyperbola हम लोग बना लेते हैं यहाँ से, ये एक्स एक्सिस और ये एक्स डैश और ये वाई और ये वाई डैश और यहाँ पे इसका सेंटर। यहाँ, यहाँ देखिए Hyperbola बना रहे हैं यहाँ से एक्स एक्सिस के अलोंग, तो ये हो जाएगा हम लोगों को एफ वन और ये हो जाएगा एफ टू, ये हो जाएगा वर्टेक्स we one और ये वर्टेक्स we to. इसको नेमिंग कर देते हैं, ये ए पॉइंट है और ये है बी पॉइंट। इसे आप लोग क्लियर थोड़ा समझ में आएगा। ओके, डायग्राम बना लीजिएगा तो समझ में आएगा बढ़िया से। अब देखिए पहला हम लोग निकालना है लेंथ ऑफ एक्सिस। तो लेंथ ऑफ एक्सिस में दो एक्सिस होता है, एक होता है ट्रांसवर्स एक्सिस और एक होता है कॉन्जुगेट एक्सिस। देखिए पहला, पहला हम लिखेंगे transverse length of Transverse axis, transverse axis. दोस्तों कभी भी लेंथ ऑफ ट्रांसवर्स एक्सिस कहेगा, कहेगा तो याद रखिएगा टू ए यूनिट्स होता है। ओके, तो टू ए यूनिट्स मतलब टू इंटू ए का वैल्यू कितना है, थ्री, यानी कि सिक्स यूनिट्स। ओके, पहला आंसर हो गया इसका सिक्स यूनिट्स हो गया। सेकेंड देखिए length of, length of conjugates axis, length of conjugate axis ये होता है टू बी यूनिट्स। ओके, तो टू बी यूनिट्स यानी कि टू इंटू बी, बी का वैल्यू फोर यानी कि एट यूनिट्स। ओके, आगे देखिए, देखिए थर्ड हम लोग निकालना है coordinate of vertices, coordinate of vertices. देखिए कोऑर्डिनेट ऑफ वर्टिसेज, देखिए यहाँ कोऑर्डिनेट ऑफ वर्टिसेज मतलब हो गया यहाँ पे इसका पॉइंट कह रहा है और इसका पॉइंट कह रहा है। देखिए ये क्या है, एक्स एक्सिस है, एक्स एक्सिस पे क्या होता है, वाई कोऑर्डिनेट क्या होता है, जीरो होता है। और यहाँ से यहाँ का डिस्टेंस को हम लोग क्या बोलते हैं, ए बोलते हैं। यहाँ से यहाँ का डिस्टेंस क्या है, ए है। ये नेगेटिव है तो ये हो जाएगा माइनस ए कॉमा जीरो। देखिए ये हो जाएगा कोऑर्डिनेट ऑफ वर्टिसेज ए, ये हो जाएगा माइनस ए कॉमा जीरो, तो यानी कि ए का कोऑर्डिनेट हो जाएगा माइनस ए का वैल्यू कितना है, three comma zero. And coordinate of and देखिए ये बी, बी का क्या हो जाएगा, ए कॉमा जीरो हो जाएगा, यानी ए का वैल्यू कितना है, थ्री कॉमा जीरो। इसको दोस्तों ऐसे भी कंबाइन करके लिख सकते हैं, ये प्लस माइनस ये थ्री कॉमा जीरो हो जाएगा। अलग अलग भी लिख सकते हैं या इसको कंबाइन करके भी लिख सकते हैं। दूसरे बुक में ऐसा भी आंसर दिया रख सकते हैं एनसीईआरटी में, जैसे यहाँ पे ये थ्री है और ये माइनस थ्री है, इसको प्लस माइनस कंबाइन कर दिया, ये कॉमा जीरो हो गया। जीरो इसलिए क्योंकि ये एक्स एक्स पे है, एक्स एक्स पे क्या होता है, वाई कोऑर्डिनेट क्या होता है, जीरो होता है। नेक्स्ट देखिए कोऑर्डिनेट ऑफ फोकाई निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे देखिए, तो कोऑर्डिनेट ऑफ फोकाई क्या होता है, एफ वन, एफ वन। तो देखिए एफ वन का कोऑर्डिनेट कैसे निकलेगा, देखिए यहाँ पे एफ वन, तो यहाँ से यहाँ का डिस्टेंस को हम लोग बोलते हैं सी बोलते हैं, तो ये हो जाएगा हम लोगों को, ये हो जाएगा माइनस सी कॉमा जीरो हो जाएगा, और यहाँ से यहाँ का डिस्टेंस क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, तो ये हो जाएगा सी कॉमा जीरो हो जाएगा। ओके, अलग अलग लिखेंगे तो एफ वन हो जाएगा माइनस सी कॉमा जीरो, तो यानी कि माइनस सी, सी का वैल्यू आया है five comma zero, and F two हो जाएगा C comma zero, F two हो जाएगा सी कॉमा जीरो, तो यानी कि ये हो जाएगा सी कॉमा सॉरी सी कितना है फाइव कॉमा जीरो, ये हो जाएगा। इसको कंबाइन करके लिखेंगे तो फोकस का कोऑर्डिनेट हो जाएगा प्लस माइनस फाइव कॉमा जीरो, या इसको ऐसे भी लिख सकते हैं plus minus c comma zero. तो यदि कंबाइन करके लिखेंगे तो ये रिजल्ट आएगा, देखिए कंबाइन करके लिखेंगे तो ये रिजल्ट आएगा, अलग अलग लिखेंगे तो एफ वन का कोऑर्डिनेट ये और एफ टू का कोऑर्डिनेट ये। अब फिर देखिए हम लोग को निकालना है length of latus rectum. Okay, आगे देखिए, देखिए इसका नेक्स्ट निकालना है इसेंट्रिसिटी। इसेंट्रिसिटी का फॉर्मूला होता है E equal to C upon में। अब यहाँ वैल्यू पुट कीजिए, देखिए सी का वैल्यू कितना है फाइव है और ए का वैल्यू कितना है थ्री है, तो यहाँ पे ई इक्वल टू हो जाएगा फाइव अपॉन में थ्री। इसेंट्रिसिटी का दोस्तों वैल्यू क्या हो गया फाइव अपॉन में थ्री हो गया। अब नेक्स्ट देखिए six, length of latus rectum, length of latus rectum ये होता है टू बी स्क्वायर अपॉन में ए। ओके, तो यहाँ वैल्यू रख दीजिए, तो two into A B square, B का वैल्यू कितना है फोर अपॉन में ए यानी कि थ्री, तो टू इंटू सिक्सटीन अपॉन में थ्री। ओके, आगे देखिए तो ये हो जाएगा थर्टी टू अपॉन में थ्री, और ये लेंथ है इसीलिए यहाँ पे यूनिट्स होगा, क्योंकि लेंथ क्या होता है डिस्टेंस हो जाएगा। इसको मिक्स्ड फ्रैक्शन को फ्रैक्शन सॉरी फ्रैक्शन को मिक्स्ड फ्रैक्शन में कन्वर्ट कीजिए तो थ्री टेन जा थर्टी, ये जाएगा two upon three, ten whole two upon three units इसका हो जाएगा लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम। ये दोस्तों इसका फर्स्ट पार्ट का आंसर हो गया। I hope दोस्तों इसका फर्स्ट पार्ट आप लोग समझ में आ गया होगा। अब इसका सेकंड पार्ट देखते हैं। देखिए इसका सेकंड क्वेश्चन हमने दिया एक्स स्क्वायर अपॉन में twenty five minus y square upon में फोर इक्वल टू वन। दोस्तों देखिए यहाँ पे इक्वल टू में वन होना चाहिए, ठीक है, साथ में एक्स स्क्वायर नीचे में कोई नंबर, वाई स्क्वायर के नीचे में कोई नंबर, और यहाँ बीच में साइन माइनस का रहे, ठीक है, लेकिन इक्वल टू में वन होना चाहिए। ओके, तो लिखेंगे यहाँ पे, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, ये एक्स स्क्वायर अपॉन में फाइव का square minus y square upon में टू का स्क्वायर इक्वल टू वन, इसको इक्वेशन वन। अब दोस्तों देखिए यहाँ पे स्टार्टिंग में क्या है एक्स स्क्वायर है, इसका मतलब क्या है कि ये Hyperbola जो है सो एक्स एक्सिस के अलोंग है। तो लिखेंगे this equation, this equation is in the form of, in the form of x square upon में a square minus y square upon में b square equal to one, यानी कि यह है हॉरिजॉन्टल Hyperbola. इसको इक्वेशन टू लेट कर लिया। ओके, अब लिखेंगे on comparing equation one and two we get. अब लिखेंगे यहाँ पे on comparing equation one and two we get, देखिए क्या हो जाएगा, तो यहाँ से ए स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा फाइव का square, a square equal to हो जाएगा फाइव का स्क्वायर, तो स्क्वायर से स्क्वायर कैंसिल, तो यहाँ से ए का वैल्यू मिल गया फाइव, एंड ये बी स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा टू का स्क्वायर, स्क्वायर से स्क्वायर कैंसिल, तो यहाँ से बी इक्वल टू मिल गया टू। अब यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, सी का वैल्यू पहले फाइंड कर लेंगे। लिखेंगे we know that We know that c equal to हो जाएगा root under a square plus b square. Put कीजिए इसमें, सी इक्वल टू हो जाएगा रूट अंडर ए का स्क्वायर यानी कि फाइव का स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर यानी कि टू का स्क्वायर, तो हो जाएगा root under twenty five plus four यानी कि रूट अंडर ट्वेंटी नाइन, यानी कि सी का वैल्यू मिल गया रूट अंडर ट्वेंटी नाइन। और हम सारा वैल्यू इसमें फाइंड कर सकते हैं। देखिए अब देखिए इसमें पहला हम लोग को निकालना है length of transverse axis, length of transverse axis. अब बताइए दोस्तों लेंथ ऑफ ट्रांसवर्स एक्सिस क्या होता है, टू ए यूनिट्स। ओके, तो यहाँ पे देखिए ये जगह टू इंटू ए का वैल्यू कितना फाइव, यानी कि हो जाएगा टेन यूनिट्स। ओके, कभी भी ट्रांसवर्स एक्सिस का लेंथ पूछेगा Hyperbola में तो याद रखिएगा टू ए होता है। ओके, सेकेंड पार्ट इसका लेंथ ऑफ, यहाँ पूछ रहा था लेंथ ऑफ एक्सिस, तो एक्सिस में क्या होता है, दो तरह के एक्सिस होता है, एक होता है ट्रांसवर्स एक्सिस, एक तो होता है कंजुगेट एक्सिस। तो length of, length of conjugate, length of conjugate axis तो हो जाएगा टू बी यूनिट्स, तो हो जाएगा टू इंटू बी, बी का वैल्यू कितना है टू, यानी कि हो जाएगा फोर यूनिट्स। ओके, अब नेक्स्ट पेज में देखिए दोस्तों, दोस्तों आप लोग जानते हैं कि ट्रांसवर्स एक्सिस क्या होता है, जिस एक्सिस के अलोंग क्या होता है Hyperbola होता है। ओके, अब इसका सेकंड देखिए हम लोग को निकालना है इसमें कोऑर्डिनेट ऑफ वर्टिसेज। आगे देखिए, देखिए कोऑर्डिनेट ऑफ वर्टिसेज का मतलब क्या हो गया कि जैसे हम लोग उसको वर्टिसेज वन को हम लोग बोलते हैं we one बोलते हैं, इसका कोऑर्डिनेट मान लेते हैं सपोज कि ए है। तो कोऑर्डिनेट का वर्टिसेज क्या होता है, देखिए कोऑर्डिनेट का वर्टिसेज, देखिए यहाँ पे ये we one है और ये क्या है we to है, ये हो गया ए और ये हो गया बी, यही कोऑर्डिनेट ऑफ वर्टिसेज होता है। तो ये देखिए यहाँ से यहाँ का डिस्टेंस क्या होता है ए होता है, तो लेफ्ट साइड में तो ये माइनस ए कॉमा जीरो हो जाएगा और ये हो जाएगा ए कॉमा जीरो हो जाएगा क्योंकि ये एक्स एक्सिस के अलोंग है। तो ये हो जाएगा हम लोगों को माइनस ए, ए का वैल्यू कितना है, तो ए का वैल्यू हम लोगों को आया है फाइव, तो माइनस फाइव कॉमा जीरो हो जाएगा। एंड we to जिसको बी ये हो जाएगा फाइव कॉमा जीरो। इसको यदि कंबाइन करके लिखेंगे इसका वर्टेक्स हो जाएगा plus minus five comma zero. Okay, अब देखिए अब नेक्स्ट हम लोगों को निकालना है इसका कोऑर्डिनेट ऑफ फोकाई निकालना है, coordinate third coordinate of foci. अब बताइए दोस्तों कोऑर्डिनेट ऑफ फोकाई यानी कि एफ वन ये क्या हो जाएगा जीरो कॉमा माइनस सी, और एफ टू ये हो जाएगा zero comma minus c. X x x x x x coordinate क्यों जीरो है, क्योंकि ये सॉरी दोस्तों यहाँ पे देखिए एफ वन, एफ वन क्या हो जाएगा माइनस सी कॉमा जीरो, क्योंकि एक्स एक्स एक्सिस के अलोंग है तो वाई कोऑर्डिनेट जीरो हो जाएगा, यानी कि minus root under twenty nine comma zero, okay. और F two, F two coordinate क्या हो जाएगा सी कॉमा जीरो, तो हो जाएगा root under twenty nine comma zero. दोस्तों फिर समझिए कि एफ वन जो है एक्स एक्सिस के अलोंग है, देखिए एफ वन क्या है एक्स एक्सिस के अलोंग है, तो वाई कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा जीरो, इसलिए वाई कोऑर्डिनेट जीरो। और सेंटर से फोकस का डिस्टेंस को क्या बोलते हैं सी बोलते हैं, तो सी का वैल्यू कितना है root under twenty nine, left में है तो minus root under twenty nine, right में है तो root under twenty nine, okay. Fourth देखिए, फोर्थ हम लोगों को निकालना है इसका इसेंट्रिसिटी निकालना है। फोर्थ में हम लोग निकालना है इसेंट्रिसिटी, इसेंट्रिसिटी जिसको ई बोलते हैं, ई इक्वल टू होता है सी अपॉन में, तो हो जाएगा root under twenty nine upon में ए, ए का वैल्यू कितना है फाइव है, तो root under twenty nine upon five इसका क्या हो जाएगा दोस्तों इसेंट्रिसिटी हो जाएगा। अब देखिए फिफ्थ पार्ट देखिए, फिफ्थ पार्ट में हम निकालना length of latus rectum, length of latus rectum क्या क्या फॉर्मूला होता है टू बी स्क्वायर अपॉन में, तो जाएगा टू इंटू बी स्क्वायर, तो बी का वैल्यू हम लोगों को यहाँ पे क्या आया था टू अपॉन में ए, ए का वैल्यू है फाइव, ये टू इंटू फोर अपॉन में फाइव, तो हो जाएगा एट अपॉन में फाइव यूनिट्स। इसको मिक्स्ड फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर दीजिए, ये हो जाएगा वन होल थ्री अपॉन में फाइव और ये यूनिट्स। ये दोस्तों इसका आंसर हो गया। I hope दोस्तों ये दोनों क्वेश्चन आप लोगों को समझ में आ गया होगा। कहीं भी डाउट हो तो कमेंट जरिए पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे, मेरे पढ़ाने के तरीके दोस्तों आप लोगों को पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।